चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organization, special day, MCQ day, news of the day, PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको क्लासेस का लिंक मिल सके। आज थ्री पी एम पर आपको इस टेलीग्राम चैनल पर कंटेंट अवेलेबल होगा, बहुत बेनिफिशियल आप सभी के लिए। और ये मेगा कॉम्बैक्ट है जिसका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में डाल रखा है। ये सब चीज़ें ग्रैब करने के लिए आप लाइव अमन कोड यूज़ करके इसे नोटिफाई करें और इसे अटैम्प्ट करें 13 मार्च को। चलिए आज के दिन की शुरुआत देखिए, कौन सी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया अभी एक मेगा कैंपेन अर्बन फार्मिंग के ऊपर, तो दिल्ली सरकार ने इसे लॉन्च किया है। दिल्ली सरकार जो है मेगा कैंपेन लॉन्च कर रही है और इसके लिए एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी होगी 25 अप्रैल को। और इसमें फ्यूचर कोर्स देखा जाएगा कि किस तरीके से केमिकल प्रोडक्ट्स को हम छोड़ सकते हैं और अपनी इंप्रूव कर सकते हैं हेल्थ अर्बन फार्मिंग को यूज़ करके। इस पूरी कैंपेन को चलाने के लिए नोडल डिपार्टमेंट जो है, जो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है वो होगा दिल्ली सरकार की तरफ से। और डिस्कशन किया जाएगा कि कौन कौन सी टेक्निक यूज़ की जा सकती हैं। तो ये डिस्कशन दिल्ली सेक्रेटेरिएट में होने वाला है और दिल्ली के जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर गोपाल राय हैं इसमें जो है इसे हेड करने वाले हैं। और इसमें और भी बहुत सारे फंक्शनरीज आने वाले हैं, जैसे पूसा इंस्टीट्यूट है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन एक्सपर्ट इस फील्ड में जो भी हैं। और इसके बाद एक इनिशिएटिव भी स्टार्ट किया जाएगा जिसमें अवेयरनेस कैंपेन जो है लॉन्च की जाएगी। Let's see the next question. T Raja Kumar जो है ये सिंगापुर के रेजिडेंट हैं और इनको हाल फिलहाल में कौन सी फाइनेंसिंग एजेंसी का चेयरमैन अपॉइंट किया गया है? तो ये अभी करंट अफेयर में भी financial action task force recent में करंट अफेयर में था। तो अभी सिंगापुर के रेजिडेंट जो हैं टी राजा कुमार, इनको जो है चेयरमैन घोषित किया गया है और अभी ये 1 जुलाई से जो है 2 साल के टेन्योर के लिए रहेंगे। अगर बात करी जाए ऑर्गेनाइजेशन की तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जी सेवन के द्वारा 1989 में बनाई गई थी, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड लाने के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए, टेररिज्म को रोकने के लिए। और ये पूरा जो है इस पर्पज़ को काम करने के लिए अभी ई एफ ए टी एफ भी चल रहा है जो कि ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म को रोकने की कोशिश कर रहा है। अभी लेटेस्ट में यूनाइटेड अरब एमिरेट को जो है इसमें ग्रे लिस्ट में भी डाला गया था, मैंने आपको इसके बारे में डिस्कशन किया था। सिंगापुर जो मेंबर है एफ ए टी एफ का 1992 से है और ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि सिंगापुर से कोई व्यक्ति जो है इस अथॉरिटी को होस्ट करने वाला है। चलिए एक महत्वपूर्ण सवाल, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने हाल फिलहाल में कौन सी मिनिस्ट्री के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज किया है ऑल इंडिया प्रोग्राम झरोखा? तो ministry of culture and ministry of textile दोनों मिलकर किए हैं। ये आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, इसमें मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल दोनों ने मिलकर ये झरोखा नाम का कॉम्पेंडियम जो है लॉन्च किया है इंडियन हैंडीक्राफ्ट, हैंडलूम और आर्ट एंड कल्चर को प्रमोट करने के लिए। पैन इंडिया सेलिब्रेशन होगा जो कि 16 लोकेशन वो रहा है, 13 स्टेट प्लस यूनियन टेरिटरी में। इसका जो पहला इवेंट है वो सेलिब्रेट बेसिकली जो है वुमेंस के द्वारा कंट्रीब्यूशन ज़्यादा दिया जा रहा है, वुमेनहुड को प्रमोट भी किया और इसके लिए जो अभी इंटरनेशनल वुमेन डे गया था उस दिन और बहुत सारे कैंपेन किए गए थे, है ना। सेलिब्रेशन में जो है ज़्यादातर वुमेंस का ही रोल इसमें दिखाया गया है, है ना। फर्स्ट एवर ऐसा सेलिब्रेशन जो है 8 मार्च 2022 में हुआ था इंटरनेशनल वुमेंस डे में। और उसके बाद अभी ये कंटिन्यू किया जाएगा, जैसे कुछ ऑर्गेनाइजेशन जो है उन्होंने रानी कम जो कमलापति रेलवे स्टेशन है वहाँ पे कुछ इवेंट्स किए मध्य प्रदेश में। Let's see the next question.
कौन सी, अच्छा इसमें कौन से यूनियन मिनिस्टर जिन्होंने इनॉग्रेट किया है नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल? तो ये अनुराग ठाकुर जी के द्वारा किया गया। Youth affairs and sports minister Anurag Thakur ji, उनके द्वारा इनॉग्रल सेशन किया है national round national youth parliament festival 2022 का। और इसमें लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला थे जिन्होंने एड्रेस किया था इस पूरे फंक्शन को। थर्ड एडिशन हो रहा है ये, सेंट्रल हॉल ऑफ पार्लियामेंट में हो रहा है। और इसमें और भी बहुत सारे दिग्गज आ रहे हैं, जैसे स्पोर्ट्स से संबंधित नितिश रामनिक, इन्होंने सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन जो है ये डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। और ये एक इनिशिएटिव है जो कि बेस्ड है प्रधानमंत्री मोदी नरेंद्र जी जो हैं इसके मन की बात एक इन्होंने लाया था 31 दिसंबर 2017 में, उससे संबंधित ये आइडिया है जिसको आगे प्रमोट किया जा रहा है। इसका फर्स्ट एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया था 2019 में, उसके बाद जो अभी थर्ड एडिशन जो है अब लॉन्च किया गया है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इसको लॉन्च किया गया है। दो लाख फोर्टी फोर थाउजेंड के अराउंड यूथ हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसमें डिस्ट्रिक्ट यूथ पार्लियामेंट में, है ना। और टॉप थ्री नेशनल विनर को जो है अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो लोकसभा के स्पीकर के सामने जो है वैलेडिक्टरी फंक्शन करें। Let's see the next question. Parliament अपना नॉर्मल शेड्यूल रेज्यूम करने वाली है सेकंड पार्ट बजट सेशन का, वो कब से? तो ये 14 मार्च से होने वाला है। वैसे आप देख रहे हैं कि डेली बेसिस पे वेबिनार हो रहे हैं, है ना, लेकिन अभी जो है नॉर्मल सेशन हो, कोविड नाइन्टीन के केसेस की वजह से जो है इसको वेबिनार में शिफ्ट किया गया था। अब नॉर्मल सेशन होने वाला है 14 मार्च से। सेक्रेटेरिएट दोनों हाउसेस ने जो है इसका डिटेल अब अपडेट कर दिया है। वैक्सीनेशन की जो कोविड नाइन्टीन की वजह से थोड़े बहुत रूल्स जो हैं और फॉलो किए जाएंगे, प्रिकॉशंस अभी भी रखी जाएंगी सो that कि कोई इशू ना हो। बाकी डिस्कशन जो है स्टार्ट होगा एज ऑलवेज, जिस टाइमिंग पे स्टार्ट होता है राज्यसभा लोकसभा में पूरा डिस्कशन किया जाएगा बजट का। Let's see the next question. इसकी शुरुआत 31 जनवरी को की गई थी, है ना। कंजर्वेटिव कैंडिडेट यून सुक येओल जो है ये न्यू प्रेसिडेंट बनाए गए कौन से देश के? तो साउथ कोरिया के न्यू प्रेसिडेंट बनाए गए। तो ये कंजर्वेटिव फॉर्मर टॉप प्रोसिक्यूटर हैं जो कि हाल फिलहाल में जो है न्यू प्रेसिडेंट घोषित किए गए साउथ कोरिया के इलेक्टेड वन, और इन्होंने हराया चीफ लिबरल राइवल जो कि कौन है, ठीक है, ली याए, ठीक है, इनको हराया। इनकी वोटिंग में जो है बैलेट वोटिंग में 98% बैलेट वोटिंग होती है, जिसमें 48.6% इनको मिला है और 47.8% जो है दूसरे अपोजिट जो थे उनको मिला है, ठीक है। और अभी इन्होंने कुछ पॉइंट्स बताए हैं कि ये victory is the victory of great people and he will work for national unity and all, ये सब चीज़ें जो हैं डिस्कस की गई हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी कंट्री के ट्रेड मिनिस्टर जो हैं भारत में 4 दिन के विजिट के लिए आए हैं? तो कनाडा के। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, <coughs> नाम याद होना चाहिए। Ministry of international trade export promotion small business जो है इनका नाम क्या है? मैरी नेक। ये दिल्ली में अराइव कर रही हैं और ये 4 दिन के विजिट पे हैं। और डेफिनेटली हमारे भारत का जो बायलैटरल ट्रेड 2021 के बाद से अब जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक अब हटा है तो उसके बाद से बायलैटरल ट्रेड बढ़ा। अगर गुड्स में देखा जाए तो six point two nine billion dollar का है, जो कि एक ग्रोथ है बारह परसेंट की अगर प्रीवियस ईयर के हिसाब से देखें। अगर ओवरऑल देखें गुड्स एंड सर्विसेज दोनों का, वो ग्यारह बिलियन डॉलर के आसपास है, जो कि एक ग्रोथ है अराउंड थ्री बिलियन की, जो कि पच्चीस परसेंट के आसपास है। तो इस ग्रोथ को बर, और बरकरार रखने के लिए जो है ये मीटिंग्स की जा रही है, ठीक है। अगर देखा जाए कि जो कनाडा जो है मेजर इंडियन एक्सपोर्ट जो कनाडा में जाता वो क्या है, drug, pharmaceutical products, iron, steel, marine products, ये सब। और इवन जो कनाडा का एक्सपोर्ट इंडिया में जो आता है वो है पल्सेस, फर्टिलाइज़र, कोल। तो ये पार्टनरशिप बहुत बड़ी है जिसको हमें और इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। प्रधानमंत्री मोदी जी अभी दो दिन के विजिट पे जा रहे हैं, वो कहाँ पे, गुजरात में, ये आज ही जा रहे हैं ग्यारह मार्च को, तो ये विज़िट होगी, ठीक है, ग्यारह मार्च को। और यहाँ पे ये पार्टिसिपेट करने वाले हैं गुजरात पंचायत महासम्मेलन में और एड्रेस करेंगे पूरी गैदरिंग को। अगर गुजरात की पंचायती राज स्ट्रक्चर की देखा जाए तो थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट पंचायत है, टू फोर्टी एट तालुकास है और चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास जो है ग्राम पंचायत है। और इसमें महासम्मेलन में जो एक टैग है, ठीक है, अपना गांव अपना गौरव, इसको प्रमोट किया जाएगा। बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव आने वाले हैं थ्री टायर सिस्टम से पंचायती राज इंस्टीट्यूट में। और जो है एक यूनिवर्सिटी को भी घोषित किया, जो है डेडिकेटेड बिल्डिंग बनाई गई, राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी आर आर यू, जिसको जो है इसका फर्स्ट कॉन्वोकेशन एड्रेस जो है किया जा रहा है, उसमें वो चीफ गेस्ट की तरह जाने वाले हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, रशिया और यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर एक फेस ऑन टॉक करने वाले हैं, कौन से देश में, तो टर्की में। अब यहाँ पे हर एक देश इंटरमीडिएट बनने की कोशिश कर रहा है, जैसे टर्की भी कर रहा है। तो रशिया और Ukraine foreign minister face on talk करने वाले टर्की के रिजोर्ट टाउन अंत्याला में। ये first ever high level meeting होगी फॉर जो मिनिस्टर्स के बीच में, फॉरेन मिनिस्टर जो कीव है और मॉस्को के, इन दोनों के बीच में होगी जब से अटैक हुआ है। दो वीक तो हो चुके हैं यूक्रेन पे अटैक हुए को, है ना। इससे पहले दो मीटिंग्स हो चुकी हैं लेकिन उसका कोई सोल्यूशन नहीं हुआ, बस ह्यूमैनिटेरियन नेगोशिएशन करने की कोशिश की गई है। अब पॉसिबली जो है अब यहाँ पे भी बात होगी कि किस तरीके से जो है चीज़ों को सीज़ फायर को कंटिन्यू किया जा सकता है, वॉर को रोका जा सकता है, डिप्लोमेसी इंक्रीज़ की जा सकती है। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, आपने थोड़े दो महीने पहले ही सुना होगा कि फर्स्ट पिग हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ है, तो वो व्यक्ति जो है उनका निधन हो गया है दो महीने बाद ही। तो एज क्या थी इनकी, फिफ्टी सेवन, पता होना चाहिए। फर्स्ट पर्सन जिनका जिन्होंने हार्ट ट्रांसप्लांट रिसीव किया था, जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग से था, तो उनका दो महीने बाद निधन हुआ। मेडिकल माइलस्टोन वो क्रॉस नहीं कर पाए और ये जो है इनका नाम है डेविड बेनेट। क्वेश्चन आ सकता है, फिफ्टी सेवन की इनकी एज थी, इनका हार्ट ट्रांसप्लांट जो है सात जनवरी को हुआ था, लेकिन और ये university of Maryland medical system है, इनके द्वारा अनाउंस किया कि उनकी मृत्यु हुई। कारण इसका ये बताया गया है कि इनका इन्फेक्शियस रहा, इनके लिए जो है इतना कारगर नहीं रहा, लेकिन अगर ऐसा पॉसिबल होता तो जो नीड थी, जो रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, शॉर्टेज ऑफ ह्यूमन ऑर्गन है, वो जो है कम हो जाती है अगर ये सक्सेसफुल रहता। लेकिन अभी और कंडीशंस को देखा जाएगा, उस हिसाब से चीज़ों को अपडेट भी किया जाएगा। जॉनी ग्रेयर जो ने कि एनएफएल के फर्स्ट ब्लैक रेफरी थे, इनका निधन हुआ है किस एज में? तो आंसर है सेवेंटी फोर की एज में। तो एनएफएल नेशनल फुटबॉल लीग है, जॉनी ग्रेयर एनएफएल के फर्स्ट ब्लैक रेफरी थे जिनका निधन सेवेंटी फोर की एज में हुआ है। ठीक है, ये नेटिव थे North Carolina, University of DC graduate थे और उसके अलावा जो है इनका करियर स्टार्ट हुआ था नाइनटीन सिक्सटी फाइव में when he was just eighteen. उसके बाद इन्होंने कॉलेज फुटबॉल में नाइनटीन सेवेंटी टू में पार्टिसिपेट किया। उसके बाद जो है इनको अपॉर्चुनिटी मिली to be the part of N F L, है ना। इनका करियर जो है इसमें इन्हें पंद्रह प्ले ऑफ गेम्स में वर्क किया है और एक अच्छा रेफरी की तरह काम किया। इनका करियर जो है बैकडाउन हुआ था दो हज़ार चार में लेग इंजरी की वजह से, जिसकी वजह से इन्हें अपना प्रोफेशन को छोड़ना पड़ा। Let's see the quick point, important है। अभी आप सभी जानते हैं कि पांच स्टेट्स के इलेक्शन रिजल्ट आ चुके हैं और ईवीएम को फ्रॉड घोषित कर दिया अखिलेश यादव जी ने, ऐसा एलिगेशन लगाया इलेक्शन के रिजल्ट्स के समय में। तो उसके अलावा जो है कौन सी कंट्री है जिसको जिसने वॉर्न किया है चाइना को कि they will shut down their semiconductor industry if they help the Russia, तो यूएसए। और इंडिया के पाँच सौ पर्सन जो है इन्होंने अप्लाई किया है यूक्रेनियन आर्मी के लिए to fight against Russia. Complicated issue. देखिए कल एक सवाल पूछा गया लाइम वाटर वाइट बन जाता है कौन सी गैस की वजह से, तो निगर का बिल्कुल सही आंसर कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। और आज का सवाल देखिए, ठीक है, अकबर ने सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत में किसे हराया था? डिटेल तरीके से बताइएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखिएगा। ये टेलीग्राम चैनल पे आज थ्री पी एम पे आपको एक पूरा फुल मैराथन मिल रहा है, उसमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी तीनों एक साथ होंगे किसी भी एग्जाम के लिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, थोड़ा मुझसे कनेक्ट हो सकें, पीडीएफ एंड ऑल सब कुछ मिल सके। रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन अवेलेबल है, जैसे आप चाहें तो आप कोर्सेज ज़रूर ज्वाइन करें। कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो आपको कोर्सेज में मिल जाती है, सिंगल सब्सक्रिप्शन पे सब कुछ मिलेगा, सारे सब्जेक्ट, सारे टीचर, सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। आप किसी भी कोर्स में जुड़ें, लाइव अमन से आपको डिस्काउंट मिलेगा ही, चाहे कोई सा भी हो, NEET, GATE, I I T, M, M P S, जो भी unacademy के कोर्सेज हैं, आप बस लाइव अमन यूज़ करिए, you will see कि आपकी फ़ीस जो है कम होगी और आपको बेनिफिट होगा और सब कुछ अवेलेबल होगा। ठीक है, तो लाइव अमन कोड यूज़ करिए, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.